नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। सियासत में यह बेहद आम है कि किसी को अगर कोई पद मिलता है तो वह भी चर्चा का विषय हो जाए, और अगर कोई व्यक्ति लंबे अरसे से किसी पद पर रहे और अचानक से उसे पद से हटा दिया जाए या हटना पड़े तो यह चर्चा और ज़्यादा खास हो जाती है कि आखिर क्या मजबूरी रही कि किसी ने पद से हटा दिया या किसी को पद से हटा दिया गया। ऐसी स्थिति इन दिनों JDU में है कि JDU नेता kc tyagi को अब राष्ट्रीय महासचिव के पद से हटा दिया गया है। जो नई राष्ट्रीय कार्यकारिणी की टीम बनी है उसमें kc tyagi को जगह नहीं मिली है और बार-बार यह बात भी सामने आ रही है कि क्या kc tyagi Lalan Singh से आहत थे, जिस वजह से उन्हें पार्टी ने अब राष्ट्रीय महासचिव के पद से हटा दिया है। तो इस पर kc tyagi की ओर से सफाई भी आ गई है। kc tyagi की ओर से जो आई हुई सफाई है उसमें यहाँ तक कहा गया है कि वे खुद पद छोड़ना चाहते थे। उन्होंने खुद अपनी मर्जी से ही पिछले दिनों मुख्यमंत्री nitish kumar से अनुरोध किया था कि वे लंबे अरसे से JDU के साथ जुड़े हुए हैं, JDU के अलग-अलग पदों पर रह करके JDU को सशक्त करने में अपनी भूमिका अदा किए हुए हैं, लेकिन अब उन्हें इस पद से मुक्त किया जाए। तो बड़ा सवाल उठता है कि आखिर kc tyagi ने ऐसा क्यों कहा। तो पहले तो आप ये समझिए कि kc tyagi ने nitish kumar से क्या कहा था। दरअसल kc tyagi को राष्ट्रीय महासचिव के पद से हटाए जाने के बाद खुद kc tyagi ने मामले पर सफाई दी है। bihar के मुख्यमंत्री nitish kumar की JDU ने जब अनुभवी नेता और kc tyagi को अपनी पार्टी के स्तंभ के रूप में जो माने जाते थे उन्हें अपने राष्ट्रीय महासचिव के पद से हटा दिया, तो इस पर kc tyagi की ओर से जो बयान जारी हुआ है उसमें कहा गया है कि उनके ही अनुरोध पर उन्हें संगठनात्मक जिम्मेदारियों से मुक्त कर दिया गया और इसे लेकर के JDU में किसी प्रकार का विभेद नहीं है। जो बातें अलग-अलग तरीके से मीडिया में आ रही हैं और विपक्ष की ओर से कही जा रही हैं कि Lalan Singh और kc tyagi के बीच कुछ मुद्दों पर मतभेद था जिस वजह से उन्हें हटाया गया है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। kc tyagi को हटाया नहीं गया है, बल्कि kc tyagi तो JDU के मजबूत स्तंभ हैं और वे आगे भी मजबूत स्तंभ के रूप में पार्टी में बने रहेंगे। फिलहाल उनके ही बार-बार किए गए अनुरोध पर उन्हें पार्टी की संगठनात्मक जिम्मेदारियों से मुक्त कर दिया गया है। पार्टी की ओर से राष्ट्रीय पदाधिकारियों की जो नई सूची जारी हुई है उसमें JDU की ओर से अब सफाई आई है और इस सूची में त्यागी का नाम नहीं होने पर JDU के प्रवक्ता के रूप में उनके नाम की नहीं होने के बाद अब यहाँ तक कहा गया है कि यह सब kc tyagi के अनुरोध पर ही कहा गया है। JDU के राष्ट्रीय महासचिव अफाक अहमद खान ने इस मामले में सफाई दी और उन्होंने बयान जारी देकर करके कहा कि kc tyagi को राष्ट्रीय पदाधिकारियों की सूची से बाहर रखने को लेकर मीडिया में गलत संदेश प्रसारित किया जा रहा है। आपको बता दें कि त्यागी पहले पार्टी के मुख्य महासचिव के पद पर थे। इसके अलावा अपने पांच दशकों की राजनीति में अलग-अलग दलों में रहने के दौरान kc tyagi ने अलग-अलग पद की जिम्मेदारियां निभाई और विशेषकर जब वे JDU में पिछले बीस साल से रहे तो JDU के शीर्ष नेतृत्व के रूप में अपनी पहचान बनाए रखे और वे उसमें शामिल रहे हैं। अब खान ने जो दावा किया है उसमें कहा है कि kc tyagi ने ही पिछले वर्ष दिसंबर दो हज़ार बाईस में हुई JDU की राष्ट्रीय परिषद की बैठक में पार्टी सुप्रीमो nitish kumar से अनुरोध किया था कि उन्हें संगठनात्मक जिम्मेदारियों से मुक्त किया जाए। उनके अनुरोध करने के बाद ही, बार-बार अनुरोध करने के बाद ही उन्हें अब संगठनात्मक जिम्मेदारियों से मुक्त कर दिया गया है। लेकिन वे nitish kumar के साथ बने हुए हैं और इस प्रकार से Lalan Singh से मतभेद की बातें आ रही हैं, ऐसी कोई भी बात नहीं है। तो अगर हम JDU की बात करें तो JDU में जब से Lalan Singh ने अध्यक्ष की कमान संभाल ली है, कई ऐसे नेता सामने आए जिनसे Lalan Singh के आहत होने की बात सामने आई। इसमें चाहे आरसीपी सिंह का नाम लीजिए, उपेंद्र कुशवाहा का नाम लीजिए, ये दो ऐसे चेहरे रहे जिन्हें पार्टी से अलग होना पड़ा। दोनों पार्टी के कद्दावर नेता रहे। यहाँ तक कि आरसीपी सिंह तो JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष थे और उपेंद्र कुशवाहा को भी काफ़ी मान मनोबल और काफ़ी गर्मजोशी के साथ JDU में शामिल किया गया था, लेकिन बाद में दोनों ने बारी-बारी से पार्टी छोड़ दी। और अब जब kc tyagi को भी राष्ट्रीय महासचिव के पद से हटाया गया तो उन्हें लेकर के भी इसी तरीके की बातें हुई कि Lalan Singh से हुए मतभेद के कारण ही उन्हें भी राष्ट्रीय महासचिव के पद से हटाया गया। लेकिन पूरे मामले में JDU ने जो सफाई दी है, उस सफाई में साफ तौर पर कहा है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, kc tyagi हमारे दल में से जुड़े हुए हैं, nitish kumar के साथ हैं, वे nitish kumar के साथ मिलकर काम कर रहे हैं और JDU के मजबूत स्तंभ के रूप में जिस प्रकार से वे पिछले दो दशकों से लगातार सक्रिय और जुड़े हुए थे, आगे भी वे इसी तरीके से nitish kumar को और JDU को मजबूत करने में अपनी भूमिका अदा करते रहेंगे। संगठनात्मक ढांचे को मजबूत करने में उनके जो विचार हैं, उनके जो सुझाव हैं, वह पार्टी लेते रहेगी और Lalan Singh से किसी प्रकार का उनका कोई मतभेद नहीं है। ये तमाम बातें पूरी तरीके से कोरी अफवाह हैं और यह सब एक प्रकार से भ्रामक प्रचार है।